आज मैंने बीट रूट की पुड़ी बनाई है जो बचों को बहुत हल्दी और अच्छा भी लगेगा तो मेरी पेटी को तो पिंक कलर पसंद है तो उसे अच्छा लगा और मैंने इसे चने आलू की सब्जी के साथ में सफ किया था जो बहुत ही टेस्टी था एक अलर कलर और एक फ्लेवर आट करते हैं नोमल खाने में तो आईए चलिए बनाना शुरू कहते हैं तो सबसे पाले मैंने दो का पानी लेकर के उसमें थोड़ा सा बीट रूट ग्रेट करके रखा हुआ था तो उसको मैंने आट किया थोड़ा सा गरम पानी करने तक और उसको आट करने के एक अच्छा सा आटा गून सकों फिर मैंने दो कप आटा लिया उसमें सॉल्टू टेस्ट डाला और एक टी स्पून अजवाइन डाली इससे अजवाइन डाले से थोड़ा सा टेस्ट एड हो जाता है अगर आप नहीं चाहते हैं तो आप इसको आवाइड भी कर सकते बत मैं र आटा अपर नहीं डालें डालें पानी तो वो ग्लूटेन जो है बहुत बढ़ी अडरी केसे फार्म होगा और देखे, मेरा अटा बहुत ही सुन्दर लग रहा था देखने में तो भग पिंग पिंग लग रहा था मेरी बीटी भी आ देख रहे थी तो उसे भी मज़ा आ रह करें वह जिससे उसका कलर बरकरा रहेगा और साथ में तेखने में भी अच्छी लगेगी सर्विंग करने के टाइम पर थोड़ी सी जली जली अब दिखाई लेगी तो अच्छा नहीं लगेगा तो मैंने दिखिए बहुत प्यार से अच्छी से उसको फ्राई किया और उसके ब आपनी अपनी फिनिश कर लेते हैं और यह दिखें मेरी प्यारी से पिंक पूडि मेरे पिंक सी पूरी सी बेटे के लिए जो उसने बहुत ही अच्छे से खाई ती और उसका रिव्यू देखना बहुत जारा जारा ज़ूरी था तो दिखिए अब मैं उसका पको रिव्यू तो प्लीज वीडियो को सब्सक्राइब करें लाइक करें और नेक्स्ट वीडियो आपको किस चीज के चाहिए मुझे प्लताएं